जय श्री महाकाल, हर हर महादेव, जय शिव शंभो। क्या कारण है कि आपकी राशि के जातकों की किस्मत खराब है और इस खराब किस्मत से हम बहुत परेशान हैं। ना हमारे काम बनते हैं, ना कुछ चीज़ें उपलब्ध हो, उपलब्धता हो पाती है। जीवन में बस हमने स्ट्रगल, परेशानी और परेशानी के साथ ही हम अभी भी वर्तमान जूझ रहे हैं। चाहे वो पारिवारिक कारण हो, आर्थिक कारण हो, व्यापारिक कारण हो, नौकरी, पैसा, रोजगार, शिक्षा, किसी भी जिस भी क्षेत्र में हम हमारी लाइफ को स्ट्रगल की तरफ देख रहे हैं, वह बस हमारी परेशानियाँ ही हैं। हाँ, सामान्य तौर पर परेशानियाँ सबके साथ होती है, लेकिन हमारे साथ सामान्य नहीं है। हमारे साथ परिस्थितियाँ बहुत विशिष्ट हैं और साथ ही साथ परेशानियाँ हमारा पीछा छोड़ने का नाम ही नहीं लेती। क्या कारण है कि हमारी किस्मत खराब रहती? सोचते हैं कि क्या हमारे पूर्व जन्म के कर्म अच्छे नहीं होंगे, कभी सोचते हैं कि शायद हमारी किस्मत ही खराब है, कभी हम सोचते हैं कि कहीं ना कहीं कुछ हमें ही कमियां हैं, हम खुद को सेल्फ डाउट की तरफ ले लेते हैं, कई बार खुद की काबिलियत पर शक करते हैं और कई सारी चीज़ें इतनी सारी हो जाती है कि हम उस पूरे एक भ्रम जाल से बाहर निकल ही नहीं पाते हैं। लेकिन आपको घबराने की आवश्यकता नहीं है। आपने इस वीडियो को यहाँ तक समझा है और सुना है और देखा है। मैं आपसे एक वादा करता हूँ कि इस वीडियो को पूरा देखने के बाद आप इस भ्रम जाल से हमेशा के लिए निकल जाएगा और आपकी किस्मत जो है आपका साथ ज़रूर देगी। लेकिन उसके लिए सिर्फ इस वीडियो को आखिरी तक आपको देखना होगा। आप आखिरी तक देखें, वीडियो को ज़रूर लाइक करें, सबसे पहले लाइक करें इसे, कमेंट्स में भोलेनाथ का नाम लिखें और अगर ये वीडियो अच्छा लगता है तो अपने दो चार दोस्तों के साथ साझा जरूर करें। और एक निवेदन है कि अगर चाहते हैं अपनी कुंडली का विश्लेषण हमसे करवाना, स्क्रीन पर हमारे नंबर चल रहे हैं, आप व्हाट्सएप पर अपॉइंटमेंट लेकर हमसे बात कर सकते हैं। उसका फीस और शुल्क लागू है। जन्म तारीख, जन्म समय, जन्म स्थान पता होना अनिवार्य है दोस्तों। तो एक बार बात करें, शायद आपकी किसी समस्या का सकारात्मक समाधान आपको जरूर मिलेगा। आप वीडियो को यहाँ से पूरा और अंत तक देखें और चीज़ों को बहुत बारीकी से समझें। सबसे पहला और मूल रीज़न होता है, वो होता है किसी भी जातक की कुंडली में शुक्र का प्रभावशाली न होना। उदाहरण के लिए साफ सफाई रखना, इत्र का लगाना, हमेशा मंत्र जप करना, मौन व्रत रखना और अपने शरीर पर बालों को, विशेषकर जितने भी बाल हैं उनकी सफाई रखना अनिवार्य है। शुक्र सुंदरता का परिचायक है और इस कलयुग में सबसे ज़्यादा महत्वपूर्ण ग्रह शुक्र है। अगर आप चाहते हैं अपनी किस्मत को पुश करवाना, अपनी किस्मत को आगे बढ़वाना या आपकी किस्मत आपके फेवरेबल हो, इसमें ये कहीं मत समझे कि चीज़ें खराब होगी, क्योंकि शुक्र पॉजिटिविटी है, एक अलग ही पॉजिटिविटी है। शुक्र की दुनिया पूरी अलग, इसलिए शुक्र को मजबूत करने की आवश्यकता है। चाहे वो मजबूत है तो भी मजबूत करें और नहीं है तो बहुत ही ज़्यादा मजबूत करने की आपको आवश्यकता है। महिलाओं का सम्मान करें, जो महादेव के मंदिर में इत्र, भगवान के इत्र से अभिषेक करें और महादेव के मंदिर में बैठकर ओम शुक्राय नमः मंत्र का जाप करें। जब आप इस प्रयोग को अपने लाइफ में अपनाएंगे और जब बार-बार इस प्रयोग को आप करेंगे तो दोस्तों शुक्र जैसे मजबूत होगा तो राहु भी आपको पॉजिटिव साइन देगा, केतु भी देगा और आपकी कुंडली में जितनी सारी आपकी चीज़ें सही नहीं हो पा रही है वो चीज़ें सही होगी, क्योंकि ये चीज़ें बहुत प्रयोगात्मक है, प्रैक्टिकल इसे करें और बहुत सरल भी है। ओम नमः शिवाय।